छह राज्यों की सात विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजे आ गए हैं। लोकसभा चुनाव से पहले इसे INDIA गठबंधन बनाम NDA गठबंधन के तौर पर देखा जा रहा है। छह राज्यों में से तीन राज्यों में सीधे सीधे INDIA और NDA के बीच मुकाबला देखने को मिला। वहीं तीन राज्यों में INDIA गठबंधन की सहयोगी पार्टियों ने भी अपने अपने उम्मीदवार उतारे थे। हालांकि सत्ता के इस क्वार्टर फाइनल में INDIA गठबंधन ने चार तीन से जीत दर्ज की है। सात विधानसभा सीटों में से चार सीटें INDIA गठबंधन के खाते में आई है। वहीं BJP नेतृत्व वाली NDA तीन सीटें ही जीत पाई है। NDA को सबसे बड़ा झटका उत्तर प्रदेश में लगा है। वहां वो घोसी सीट जीतने में नाकाम रही। रिजल्ट बताने से पहले आपको बताते हैं कि किन किन राज्यों में INDIA और NDA के बीच सीधा मुकाबला था और कहां-कहां INDIA गठबंधन में शामिल दल एक दूसरे को चुनौती दे रहे थे। उत्तर प्रदेश, झारखंड और त्रिपुरा में INDIA और NDA के बीच सीधे-सीधे मुकाबला देखने को मिला। वहीं केरल, पश्चिम बंगाल और उत्तराखंड में INDIA गठबंधन के घटक दलों ने एक से ज्यादा उम्मीदवार उतारे थे। उत्तर प्रदेश की घोसी हॉट सीट मानी जा रही थी। यहां INDIA गठबंधन में शामिल samajwadi party के उम्मीदवार SUDHAKar SINGH ने जीत दर्ज की है। उन्होंने BJP उम्मीदवार dara singh chauhan को बयालीस हजार सात सौ उनसठ वोटों के अंतर से हराया है। dara singh chauhan कुछ महीने पहले ही samajwadi party को छोड़कर BJP में शामिल हुए थे। वोटिंग परसेंटेज पर नजर डालें तो एसपी उम्मीदवार को सत्तावन फीसदी वोट मिले हैं। वहीं BJP उम्मीदवार के खाते में सैंतीस फीसदी वोट आए हैं। यहां INDIA गठबंधन में शामिल कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार नहीं उतारा था। हालांकि 2022 विधानसभा चुनाव में भी samajwadi party ने ही यहां से जीत दर्ज की थी। तब एसपी से dara singh chauhan को सफलता मिली थी, लेकिन इस बार BJP प्रत्याशी के तौर पर उन्हें निराशा हाथ लगी है। घोसी में करारी हार BJP के लिए बड़ा झटका है। बीएसपी के चुनाव नहीं लड़ने और ओम प्रकाश राजभर के हाथ मिलाने से भी पार्टी को कोई खास फायदा नहीं हुआ है। दरअसल घोसी विधानसभा में तकरीबन एक लाख दलित वोटर हैं। बीएसपी के चुनाव नहीं लड़ने के बाद माना जा रहा था कि दलित वोटरों का झुकाव BJP की तरफ रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वहीं 50 से साठ हजार राजभर मतदाता भी हैं, लेकिन ओपी राजभर के आने से भी NDA को कोई खास फायदा नहीं हुआ। अब बात झारखंड की। डुमरी सीट पर जेएमएम और आजसू के बीच मुकाबला था। इस सीट पर जेएमएम की बेबी देवी ने आजसू की यशोदा देवी को हराया है। यहाँ जेएमएम को INDIA गठबंधन की सहयोगी कांग्रेस और आरजेडी का समर्थन प्राप्त था। वहीं BJP नेतृत्व वाली NDA की ओर से आजसू पार्टी ने अपना उम्मीदवार उतारा था। डुमरी सीट पर जेएमएम उम्मीदवार को बावन परसेंट से ज्यादा वोट मिले हैं। वहीं आजसू उम्मीदवार के खाते में तैंतालीस परसेंट वोट आए हैं। यहाँ भी INDIA गठबंधन की जीत हुई है। जेएमएम की बेबी देवी को एक लाख तीन सौ सत्रह वोट मिले हैं। वहीं आजसू की यशोदा देवी को तिरासी हजार एक सौ चौसठ वोट मिले हैं। हार जीत सत्रह हजार एक सौ तिरपन वोटों से तय हुआ। बता दें कि ये सीट जेएमएम नेता और पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन से खाली हुई थी, जिसके बाद जेएमएम ने जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी को उतारा था।
त्रिपुरा की बॉक्सानगर और धानपुर विधानसभा सीट पर BJP ने बम्पर जीत दर्ज की है। यहां उसका सीधा मुकाबला INDIA गठबंधन की सहयोगी पार्टी सीपीआईएम से था। बॉक्सानगर में BJP के Tafajjal Hossain और धानपुर से Bindu Debnath ने जीत हासिल की है। बॉक्सानगर में BJP को अट्ठासी फीसदी तो वहीं धानपुर में BJP को 70 परसेंट वोट मिले हैं। दोनों जगह सीपीआईएम के उम्मीदवार नहीं टिक पाए और अगर उनके वोटों को मिला दें तो INDIA गठबंधन के खाते में मात्र अठारह दशमलव चार सात परसेंट वोट ही आते हैं। इसी साल त्रिपुरा विधानसभा चुनाव में BJP ने दोबारा सत्ता में वापसी की थी। हालांकि पिछले बार के मुकाबले इस बार BJP की सीट कम हुई थी। ऐसे में चुनाव में दो सीटों पर भारी अंतर से जीत दर्ज कर BJP ने अपना रिकॉर्ड अच्छा कर लिया है। उत्तराखंड की बागेश्वर सीट पर BJP की Parwati Dass ने जीत दर्ज की है। उन्होंने कांग्रेस के बसंत कुमार को पटखनी दी है। हालांकि यहां INDIA गठबंधन में शामिल samajwadi party ने भी अपना उम्मीदवार उतारा था, जिसका हल्का नुकसान INDIA गठबंधन को हुआ है। BJP के खाते में करीब 50 फीसदी वोट आए हैं, वहीं कांग्रेस को 46 परसेंट वोट मिले हैं। एसपी उम्मीदवार को एक प्रतिशत से भी कम वोट मिला है। यहाँ कहा जा सकता है कि अगर कांग्रेस और samajwadi party ने मिलकर चुनाव लड़ा होता तो शायद मुकाबला और टक्कर का हो सकता था। केरल की बात करें तो कांग्रेस ने जीत हासिल की है। यहाँ भी INDIA गठबंधन की दो सहयोगियों के बीच मुकाबला था। हालांकि इस जंग में कांग्रेस के चांडी ओमान ने सैंतीस हजार सात सौ उन्नीस वोटों के अंतर से जीत हासिल की है। दूसरे नंबर पर सीपीआईएम के जैक सी थॉमस रहे, वहीं तीसरे नंबर पर BJP के उम्मीदवार थे। बता दें कि कांग्रेस की पुश्तैनी सीट रही है। यहाँ से पिछले तिरपन सालों से दिवंगत कांग्रेस नेता उमान चांडी जीतते आ रहे हैं। इस बार उनके बेटे ने जीत दर्ज की है। इसी के साथ उन्होंने अपने पिता की राजनीतिक विरासत को भी संभाल लिया है। अगर वोट परसेंट देखें तो कांग्रेस को इकसठ प्रतिशत वोट मिला है, वहीं सीपीएम के खाते में बत्तीस प्रतिशत वोट आए हैं। BJP को महज पाँच प्रतिशत वोटों से ही संतोष करना पड़ा है। बता दें कि केरल में अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी ने भी अपना उम्मीदवार उतारा था। आप उम्मीदवार ल्यूक थॉमस को मात्र जीरो दशमलव छह चार फीसदी वोट ही मिले हैं। केरल में INDIA गठबंधन ने कुल चौरानवे दशमलव पाँच एक परसेंट वोटों पर कब्जा जमाया है। इसके सामने BJP कहीं नहीं टिक पाई। दरअसल केरल में कांग्रेस और सीपीआईएम द्वारा अपने अपने उम्मीदवार उतारने के बाद मुख्य मुकाबला इन्हीं दो पार्टियों के बीच देखने को मिला। BJP तीसरी पार्टी बनकर रह गई। पश्चिम बंगाल में INDIA गठबंधन के दो सहयोगी पार्टियां चुनावी मैदान में थीं। धूपगुड़ी सीट पर टीएमसी और सीपीआईएम दोनों ने ही अपने उम्मीदवार उतारे थे। वहीं BJP की ओर से तापसी रॉय मैदान में थी। हालांकि इस त्रिकोणीय मुकाबले में टीएमसी और BJP के बीच टक्कर देखने को मिली और अंत में जीत टीएमसी उम्मीदवार निर्मल चंद्र रॉय की हुई। वोट परसेंट की बात करें तो टीएमसी को 46 परसेंट वोट मिले हैं, वहीं BJP के खाते में चौवालीस फीसदी वोट आए हैं। सीपीआईएम उम्मीदवार को 60 प्रतिशत वोट मिले हैं। ओवरऑल देखें तो INDIA गठबंधन ने यहाँ बावन दशमलव सात नौ फीसदी वोटों पर कब्जा जमाया है। बता दें कि पिछले विधानसभा चुनाव में भी BJP ने टीएमसी से धूपगुड़ी सीट छीन ली थी। तब विष्णुपद रॉय ने यहां से जीत दर्ज की थी। उनके निधन के बाद ये सीट खाली हुई। उपचुनाव में जीत के साथ ही टीएमसी ने अपना पुराना हिसाब बराबर कर लिया है। उत्तर प्रदेश, झारखंड और त्रिपुरा में INDIA और NDA गठबंधन के बीच सीधा मुकाबला था। यहाँ की चार विधानसभा सीटों पर दो दो से मुकाबला टाई रहा। यूपी और झारखंड में INDIA गठबंधन को जीत मिली तो त्रिपुरा की दोनों सीटों पर NDA ने कब्जा जमाया। अगर यहाँ के वोट परसेंट को देखें तो INDIA के खाते में छियालीस दशमलव चार छह फीसदी वोट आए हैं। वहीं INDIA गठबंधन के खाते में अड़तालीस दशमलव छह पाँच फीसदी वोट पड़े हैं। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि भले ही इन तीनों राज्यों में सीटों के आधार पर मुकाबला टाई रहा हो, लेकिन वोट के मामले में INDIA गठबंधन ने बाजी मारी है। वहीं केरल, पश्चिम बंगाल और उत्तराखंड पर नजर डालें तो यहाँ INDIA गठबंधन के सहयोगी दलों ने अपने अपने उम्मीदवार उतारे थे। यहाँ की तीन विधानसभा सीटों पर INDIA गठबंधन ने दो एक से मुकाबला जीता। इन राज्यों में INDIA गठबंधन का वोट परसेंटेज पैंसठ फीसदी रहा। वहीं NDA गठबंधन का नेतृत्व करने वाली BJP का वोट परसेंटेज बत्तीस दशमलव पाँच सात फीसदी ही रहा। इस तरह से यहाँ भी INDIA गठबंधन का दबदबा दिखा। INDIA में सहयोगी दलों Jharkhand Mukti Morcha, Congress, Communist Party of India M, Aam Aadmi Party, Samajwadi Party, TMC को मिलाकर कुल पाँच लाख छह हजार तिरपन वोट मिले। वहीं सात सीटों पर NDA में साथ ही BJP और आजसू को कुल मिलाकर तीन लाख बासठ हजार एक सौ चार वोट मिले। यानी छह राज्यों की सात सीटों पर NDA की तुलना में INDIA को कुल एक लाख तैंतालीस हजार नौ सौ उनचास वोट ज्यादा मिले हैं। INDIA गठबंधन के ऐलान के बाद से यह पहला चुनाव था जिसमें साफ तौर पर विपक्षी दल BJP से आगे निकलते दिख रहे हैं। आगामी महीनों में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान सहित पांच राज्यों में चुनाव होने हैं। अगर इन राज्यों में भी INDIA गठबंधन के घटक दल हाथ मिला लेते हैं तो BJP नेतृत्व वाली NDA को तगड़ा झटका लग सकता है, जिसका असर 2024 के लोकसभा चुनाव पर पड़ना तय है।